क्या आपकी बोडी भी डीटैन हो गी है, स्किन अन इवन टोन में हो गई है, स्किन के ओपर पैची से बन गये हैं, कहीं स्किन का कलर डार्क हो गया, कहीं लाइट हो गया है, और आप अपनी मन पसंद ड्रेस नहीं पहन सकते, तो एक बार इस फुल बोडी डीटैन, फेस पैक बोलो, डीटैन स्क्रव बोलो करके देखिए, एक ही इस्तेमाल से आपको अपनी स्किन के अंदर अंतर दिखाई देगा, हाई एवरीवन, आपका आपके अपने चैनल ब्यूटी विद नेचर बाय सुनीता सैनी में, बहुत बहुत स्वागत है, कैसे हो आप सब लोग, I hope आ अपने वीडियो में, डीटैन रिमूवल रेमिडी को बनाने के लिए सबसे पहले मैं लोगी एक चमच चावल का आटा, और एक चमच संतरों के छिलकों का पाउडर, अगर आपके पास संतरों के छिलकों का पाउडर नहीं है, तो आप बिल्कुल टैंशन ना लीजिए, गेहुं का आटा, चुटकी वर हल्दी, अब हम इसमें दूद एड़ करेंगे, हमने इतना दूद एड़ करना है, जिससे इसकी एक ऐसी पेस्ट बनकर त्यार हो जाए, जिसको हम अपने चहरे और हाथों पे लगाएं, तो वो गिरेना असानी से टिक जाए, अब हमने इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है, अब मैं इसमें एड़ कर रही हूँ, एक चमच नारियल का तेल, और आदा चमच नीमुकारस, अब इसको भी हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे, और इसका इस्तेमाल करेंगे, अब सबसे पहले मैं इसको अपने चेहरे के उपर ल रगुलर अपनी बोडी के उपर करेंगे तो हमारी बोडी के उपर भी जल्दी से जूरियां नहीं आएंगी इसमें हमने जो नारियल के तेल का इस्तेमाल किया है वो हमारी बोडी को सूपर सोफ्ट बना देगा और नीम्बू का रस काले पन को दूर करने के लिए बहुत अच्छा होता है चावल का आटा स्किन वाइटनी एजेंट की तरह काम करता है इसका मतलब यह है कि यह हमारे रंग को साफ करने में हमारी हैल्प करता है नीम्बू डीटैन को हटाएगा अगर आपकी स्किन के अंदर काला पना आ गया तो यह उसको भी दूर करेगा यह आपकी बोड़ी को डीटैन से चुटकारा दिलाएगा सन बन को ठीक करेगा अगर आपकी बोड़ी के ओपर कहीं काले काले पैचिस से बन गए है निशान है तो ये उसको भी ठीक करेगा अनीवन स्किन टोन को बेहतर करेगा आपने अपनी बोड़ी के ओपर पांच मिनट स्क्रब करना है और उसके बाद इसको ऐसे ही लगा छोड़ देंगे पांच मिनट के लिए आजकल गर्मी है ये बहुत जल्दी सूख जाता है बस पांच मिनट ही इनफ है जब हमारी बोड़ी डीटैन हो जाती है तो हमारी स्किन का कलर बदलने लग जाता है कहीं से कोई कलर दिखाये देता है स्किन का कहीं से कोई कलर है इसी कारण हम अपनी कोई मनपसंद ड्रेस भी नहीं पहन पाते आप एक बार मेरे कहने पर इसको इस्तेमाल करके देखिए आपको बहुत ही ज़ादा खुशी होने वाली है इसका इस्तेमाल करके आप एक बार इस्तेमाल करोगे, कभी छोड़ोगे नहीं आपने इसको हफ्ते में सिरफ एक ही बार करना है बस, जब आप नहाने जाओ, उससे पहले बनाकर अपने बोड़ी के उपर लगा लीजिए उसके बार नहा लीजिए नहाने के बाद जो आपकी बोड़ी शाइन करेगी, गलो करेगी उसको देखके तो आप सच में खुश होने वाले हो पांच मिनट के बाद आप दोबारा इसको रब करें जब आप रब करोगे, तो आप देखोगे कि आपकी बोड़ी के अंदर की जो मैल गंदगी है वो निकल निकल के बाहर आ रही है आपने इसको दो मिनट रब करना है, अच्छे तरीके से ताकि ये सारी गंदगी अराम से निकल जाए अब मैं वाश करके आती हूँ, फिर दिखाती हूँ आपको इसका फाइनल डिजल्ट देखी मैं वाश करके आ गई हूँ, स्किन बहुत ही ज़्यादा सोफ्ट है जिसको सुपर सोफ्ट बोलते है न, ऐसी लग रही है एकदम चिकनी फील हो रही है स्किन बिल्कुल भी जुरूरत नहीं है, आप इसके ओपर मॉस्टराइजर लगाएं आप इसको बोडी स्क्रब बोलिए, बोडी पॉल्शिंग बोल दीजिए बोडी पैक बोल दीजिए, कुछ भी बोल दीजिए लेकिन करके जुरूर देखे, इसके रिजल्ट आपको सच में बहुत ही बढ़िया मिलेंगे करोगे तब ही जान पाओगे तो आप भी इस बोडी पॉल्शिंग को, बोडी स्क्रब को, बोडी पैक को लगाएं अपनी बोडी को जमकाएं तो फिर मिलेंगे हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बड़ बाई